के टाइम में थोड़ा सा इशू आ रहा है कि पास्पोर्ट भी एमबैसी ने रोक रखे हैं फसे हुए पास्पोर्ट करते हो तो भाई अभी तक जितनी भी एप्लिकेशन डली है फैमिली के साथ मैं अनुसली बता रहा हूँ हमारा दोनों कर लेते हैं बच्चों का बात में करेंगा मैंने बोला इनकी प्रोफाइल देखी फाइनेंचल देखे पॉसिबल क्योंकि भाई अंबसी अल्टिमेट डिसीजन जो है अंबसी के हाथ में रहता है और उनी को पता होता है कि भाई तो यह डोकमेंट्स इनको भेज है एक, दो, तील और यह चार यह फैमिली का वीजा है और जापान वीजा है यह जापान वीजा और आस हम आपको दिखा देता हूं यह देखी जापान का टूरिस्ट वीजा है यह तो अभी रिसेंटली अप्रोव हुआ है मैंने शेटस भी डाला सा स्टोरी भी लगाई थी तो जापान के वीजा आ रहे हैं यह चार वीजा प्रोव हुए हैं क्योंकि फैमिली के थे तो एक ही साथ आए है और फैमिली वीजा का रिस्पॉंस कैसा आ रहा है तो उसके बारे में बात करेंगे जापान अगर आपको ट्रैवल करना है ऐसे फैमिली आप ट्रैवल कर रहे वो सारी चीजे, आप लोगों के सवालों के जवाब और इनकी प्रोफाइल क्या थी तो वो मैं सारी चीजे आपको इस उडियो में बताऊंगा किसी भाई का कोई डाउट रहता है भाई या फिर किसी भाई को हमसे कॉंटेक्ट करना है तो कैसे करना है आपको इन्स्टाग्राम के थ्रू कॉंटेक्ट करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक है स्क्रीन पर भी आ रहा होगा उपर आप देख लेना तो यहाँ पर आप हमें फोलो करो और मैसेज करो यहाँ पर आपको कोई भी अगर कोई क्वेरी है कोई डाउट है फिर सर्विस लेनी है किसी भी कंट्री कि आपको वीजा लगवाना है तो यहाँ आपको आपको क्लिक करो और वहाँ से आपको हमें फोलो करके मैसेज कर सकते हो अब बहुत सारे बंदेर यह बोल रहे हैं कि कोई हमारा नाम लेकर आपसे प्राइख करता है या अपको बोलता है कि जरूसर वहाँ सब्सक्री करत सब्सक्री às कोई भीॐलिए लिंक पर के साथ नहीं किसी का भी अगर कोई बोल रहाहे है तो तेक वह अपने जीज़ें बनानाने वह चक्कर में है उसकता हम लोग सहाथ So to be very careful इस चीज़ से हमारा correlation नहीं है किसी करता है क्योंकि complaints आती है भाई तो बताना जरूर है तो finally start करते हैं कि कैसे इनका वीजा आया कितने दिन में आया Welcome back to the channel मैं रोविन दिमान आपका स्वागत करता हूँ और भाई इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं approved जापान के वीजा के बारे में family का ये वीजा आया है चार बंदों का वीजा आया है एक साथ और चारों का वीजा अप्रू हुआ है तो आप लोग अगर apply करना चाहते हैं कितने दिन में वीजा मिल रहा है क्या documents है process इसका क्या है कैसे ये आप लोगों को करना है मालो कि आपने जापान का travel plan कर लिया तो कैसे आपको ये वीजा मिलेगा काफी सारे सवाल है आप लोगों के result कितने दिन में आ रहा है submission के बाद कितने दिन में काफी कुछ इसमें आपको सीखने को मिलेगा एंड काफी knowledge मिलेगा आपको तो पहले तो मैं आपको फ़रासा एक बार ये दिखा देता हूं ये देखिए अगर आपको ये दिख रहा है तो ये हाँ आप ये आपको दिखा तो 11 तारिक तो almost almost भाई 19 ये 20 दिन लगा लो कि इनका वीजा आ गया so जो normal processing time आप लोग पूछते हो कितना है जापान के लिए तो भाई वो है almost 15 working days ये बोलते हैं अब हम आपको दिखाऊंगा भी ठीका स्क्रीन पर दिखाऊंगा live 15 working days ये बोलते हैं उसका मतलब क्या है कि at least आप 20 to 25 days लेके चलना अगर आपका plan है कि आप जापान को आपको travel करना है आपने passport दे दिया अभी के time में थोड़ा सा issue आ रहा है कि passport भी embassy ने रोक रखे हैं फसे हुँ है passport कि एक बंदे को अपना एक client था उनको अभी visa बज़ारे को मिलाने उनका जो travel date है वो भी expired होगी और still कोई embassy response नहीं दे रही है mail भी कर लिया है उनको ठीक है तो इसका भी मैं solution आपको end में बतातूंगा तो अगर आप as a family apply करते हो तो भाई अभी तक जितनी भी application daily है family के साथ मैं honestly बता रहा हूँ एक भी refuse नहीं हुई family के साथ जापान की जितनी भी application daily है हर एक application approve हुई है वो चाहे दो बंदे हो या फिर तीन हो या फिर चार तो अब ये पाजी बोल लेते हैं हम पहले बच्चो का कर लेते हैं स्वरी हमारा दोनों कर लेते हैं बच्चो का बात में करेंगा मैंने बोला इनकी profile देखी financial देखे travel history देखी तो मैंने suggest कि भाई आप बच्चो का भी लगा तो मुझे लगा कि हाँ chances हैं तो मैंने इनको बोला देन हिनों ने proceed किया तो finally agree होगे and proceed किया और finally जो वीजा आप देख सकते हो यह चारो वीजा इनके आ चुके हैं अप चीज क्या है कि मालोग आप लोग यह पूस्ते हैं कि भाई आप हमें 100 प्रसेंट शोर्टी दो तो भाई 100 प्रसेंट शोर्टी देखो मैं नहीं दे सकता इट इस नोट पॉसिबल करें अब चीज को पता होता है कि भाई किन को देना है किन को नहीं देना वीजा मिलता है आपकी प्रोफाइल पर ठीक है आपकी जो डोकुमेंट की प्रेजेंटेशन है वो बैस वो बहुत important role play करते है कि आपको विजा मिलेगा and travel history जैसे इनकी travel history के बात करूँ तो भाई ये एक बार UK travel थे और एक बार shanigan travel थे तो आप लोग ये बोल सकते कि travel history इनकी काफी अच्छी थी तो definitely इनको विजा मिल गया but ऐसा भी cases है past में कि इनके पास इन country के विजा थे उनका refuse भी होगा है जापान का मतलब shanigan country का विजा था पर जापान का विजा जो है refuse हो गया तो ऐसे cases भी है वो पंजाब से थे और इनका passport है हर्यांगा तो ये difference है और यह हो भी सकता है कोई ऐसा 100% नहीं है कि भाई हां कि अगर आपके पास यह आपकी प्रोफाइला तो मिल ही जाएगा ऐसा भी नहीं होता बहुत सारे cases है क्योंकि सामने नहीं आती तो पता नहीं चलता अब आप इतनी चीज कर लेने के बाद आपको पता चलेगा कि हाया तो डोकुमेंट्स में आती है और फैनेंचल भाई इनके फैनेंचल ठीक थे 7 लाग के असपास बैलेंस था आसपास का मतलब मैं कहता हूं कि भाई 10-20,000 उपर नीचे हो जाता है तो कोई मैंटर नहीं है इसका मतलब यही रहता है ठीक है एंड दूसरी चीज ट्रैवलिस्टी मैं आपको बता दी जो बच्चों के पास्पोट एकदम फ्रेश कोई ट्रैवलिस्टी नहीं थि बट आप उनके पास्पोटपे जो है यापान का वीजा लग चुका है अब आपके पास limited documents limited in the sense कि ITR है latest bank statement है यह आपको दिखाऊ हूँ तो यह देखो थोड़ी सीजी चीज भी आप लोगों को पता होने चाहिए यह documents आप देख सकते हो जानी चीज घुझा है तो यह documents इनको भीज़ी होने तो देखो बहुत सारे बंदिया बोलते कि मिलना है मिलना आप मिलो तब बात हो जाएगी तो भाई देखो मिलने का time लगनी पाता चीज है और यह जो चीज है जो इसे बनी इनको भीज़ी है आप लोगों को भी ऐसे ही मिल कि YEI je जाता है कि अपकोन आपने सम्मिट कि आपकी फाइल जमा रही है इस्से ज़्यादा conform और क्या होगी आप अपना एड्रस देते हो और और देते हो सब कुछ आपका खुद का अपना ही रहता है इसमें कोई भी अलग से चीज़ नहीं डाली जाती है फिर ऐसा नहीं कि एजेंट नहीं समिट कर दिया आपको पता ही नहीं कि करो आपका रिजल्ट आ जाता है पोजिटीव नेगटिव जो भी है रिफ्यूजल आने का मतलब यह नहीं है कि आपका पास्पोर्ट बेकार हो गया या पास्पोर्ट अपको खराब होगा दुबार आपको वीजा मिलेगा नहीं ऐसा कुछ नहीं है स्टेंप इसमें लगती है आपका रिफीजा रिफ्यूज होता है तो वो चोटी सी स्टेंप लगाते हैं और एबी सी करके वो लगती है उसमें से जो सरकल होता है मुझली सी पे होता है जिसमें की इसका मतलब यह है कि आप सिक्स मनत बाद आप दुबार अपलाई करो दैन आपके वो वीजा प्रूफ हो जाता है वह बहुत सारे लोगों का हुआ इसा कूछ नहीं है अब डोकुमेंट तुमास आपके पास क्या क्या होनी चाहिए है Freiए आपके पास को Says這些 है ऑले तो वह सारे लासेंस बगराई में एज बिजनस प्रूफ कंसीडर होते हैं सिरफ और सिरफ अगर MSM आपके पास है तो उसके बेसे भी आप फिज आप लाए कर सकते हो विदाउट अनी प्रॉप यह सारी डोकुमेंट्स होगे आप बैंक स्टेट्मेंट बिजनस प्रूफ और आपकी ITR लेटेस्ट सिरफ यह डो जिनकी लोग है उनके भी आया जो जापान का जो सक्सेश रेशो है अभी के टाइम में बैटर है तो बूलाओं की 72 75 परसेंट रेशो भी है जिश की विजा आरे तो अभी मैंने आपको किस बताता कि जो पाजी है उनका विजा नहीं आया तो उनका विजा क्यों नहीं आया देखो भी रीजन तो कुछ पता नहीं है और अल्मोस्ट थर्टी डेस से ज़्यादा वो क्रोज कर चुके हैं अब उसका solution मैंने बोला थी का मैं आपको बताऊंगा अगर आप भी इस चक्कर में फसे हुए हैं आपका विजान नहीं आया है तो आप लोग भी आपको पोस्ट करना है जैसे आपको पोस्ट करना है जैसे आप कर दोगे तो भी दिन वेरी शोट टाइम आपको रिजल्ट आ जाएगा तो पोजीटिव नेगीटिव जयो भी होगा अप शेयर कर सकते हैं फिर रिचूड़ी होगी नीचे कमेंट भी कर सकते हैं कितने दिन में आपका विजल्ट आया तो यह भी आ पताओ थो थोडा मैसेज करो वहाँ पे आपको रिप्लाइ मिल जागा सर्विस आपको लेनी है आपको जापान का विजा लगवाना है कंप्लेट फाइलिंग करानी है तो उसके लिए आपको इंस्टागराम पे कॉंट्रेक्ट करना पड़ेगा डिस्क्रिप्सिन में लिंक है और स्क्रीन पर भ दिखा रहा हूं कि डोकुमेंट्स क्या क्या चाहिए यह आप यहां पर देख सकते हो एक तो वैलिड पासपोर्ट ठीक है और कई सारे लोग जो इसमें कंफ्यूज रहते हैं आपके बाइड़ पेज फ्रेंट और लास्ट पेजिस की कोपी चाहिए ठीक है और आपका कंप् देखें रहते हैं कि इसका साइज क्या है तो भाई टू बाइटू का साइज है टू बाइटू वहां पर 3545 लिखा हुआ है बट उसको आप मत लेने के जाना क्या आपको नहीं तो दुबारा करवाना पड़ता है कवर लेटर सबसे इंपोर्टेंट है डोकुमेंट्स टू यह आपका जो फ्लाइट हो गई आना और जाना ट्रेवल आईटर यह ओ गई लेटर आइटर अगर यह भी आपके पास नहीं है तो अगर आप स्टूडेंट हैं या फिर डिपेंडेंट्स है तो अपकी लेटर उनकी लगेगी तो यही सारी डोकुमेंट्स है भाई अगर आ कितना टाइम लेती हैं इन्होंने क्या लिख रखा आप देखो नियु दिली फॉर दा प्रोसेसिंग ओफ इच अप्लिकेशन इस मिनिमम फाइफ वर्किंग डेज मिनिमम पांच दिन बोला इन्होंने वाई ऐसा कुछ भी नहीं है यह कंप्लीटल इन्होंने ऐसे लिख रखा है जो एक्चुल रियालिटी है भाई 20 दिन के आसपास तो लगी रहे हैं 15 से 20 दिन डेफिनेटली लग रहे हैं वीजा आने में तो थोड़ा सा सोच समझ के प्लान करना क्योंकि हो सकता है कि आपका जो प्लान है वो थोड़ा सा डिले होगा आपका पासपोर्ट रिजल्ट आने में तो आपका प्लाइन सारा वो चोपड हो जाएगा और कोई भी बंदा भाई फ्लाइट लाइट बुक ना करे यह वापका वीजा है तो आप फ्लाइट बुक करो तब आप प्रोसीड करो होफुली वीडियो आपको अच्छे लगे होगे भाई यह इसमें कोई डाउ जा बेट वीडियो में तिल देन तेकर वाहिए थैंक न।क्षोच वाच वाचिंट वची वाचिंट 5